दोस्तों, आलू का नाम जुबान पे आते ही आंखों के सामने कई सारे चित्र नाचने लगते हैं। आलू की सब्जी, आलू का चोखा, आलू के पराठे, आलू दम, आलू चिप्स, आलू भुजिया और भी जाने कितने चित्र। मतलब ये कि आलू हमारे खाने का एक अहम हिस्सा बन गया है। हमारे देश में आलू के बिना किचन की कल्पना ही नहीं की जा सकती। लेकिन आपने कभी सोचा है कि हर गली चौराहे पर इतनी सहजता से उपलब्ध आलू का इतिहास क्या है? इसकी जन्मस्थली, यात्रा और भिन्न भिन्न देशों में फैलने और उनकी मिट्टी के साथ जुड़ जाने की कहानी क्या है? आपको ये जानकर हैरानी होगी कि सब्जियों के इस राजा की जन्मभूमि भारत नहीं है। पहली बार आलू ने भारत की धरती पर लगभग 450 साल पहले अपने कदम रखे थे। इसे पुर्तगाली व्यापारियों ने अपने साथ लाया था। वे भारत से मसाले ले गए और आलू दे गए। लेकिन भारत में आलू को बढ़ावा देने का श्रेय अंग्रेजी सरकार को जाता है, खासकर वारेन हेस्टिंग्स को, जो 1772 से 1785 तक भारत का गवर्नर जनरल रहा था। 18वीं शताब्दी तक भारत ने पूरी तरह आलू को अपना लिया था। इस वक्त आलू की तीन किस्में थीं। पहली किस्म का नाम फुलवा था, जो मैदानी इलाके में होता था। दूसरी किस्म का नाम गोला था, क्योंकि ये आकार में गोल था। तीसरी किस्म का नाम साठा, जो साठ दिन बाद उगता था। आज भारत में आलू की अनेकों किस्में उगाई जाती हैं। मजेदार बात यह है कि यहाँ के किसान ये मानने को आज भी तैयार नहीं है कि आलू देशज फसल नहीं है। अब ये सवाल का जवाब कि इसकी जन्मस्थली कहाँ है। प्राप्त जानकारी के अनुसार आलू का जन्म लगभग सात हजार से दस हजार वर्ष पहले दक्षिण अमेरिका के देश पेरू में हुआ था और उस इलाके के पहाड़ों पर रहने वाले इंका समुदाय का अहम खाना बन गया था। बताया जाता है कि इंका समुदाय के लोग कुशल किसान थे और सबसे पहले उन्होंने ही सीढ़ीदार खेतों पर आलू की खेती की शुरुआत की थी। इसके पीछे का कारण है आलू की पौष्टिकता। विटामिन ए और डी को छोड़ आलू में सभी प्रमुख विटामिन और पोषक तत्व मिलते हैं। जीवन बचाने की जो खूबी आलू में है वो किसी और फसल में नहीं। छिलके वाले आलू के साथ दूध के कुछ उत्पादों को मिला दें तो स्वस्थ मानव आहार तैयार होता है। पेरू में इसे कमाटा या बटाटा के नाम से जाना जाता था। 1532 में स्पेन ने सोना चांदी लूटने के मकसद से पेरू पे आक्रमण किया था। वहीं उनका परिचय आलू से हुआ और वे आलू को अपने साथ स्पेन ले आए और इस तरह इतिहास में पहली बार आलू अमेरिका से बाहर गया और यूरोपियन देशों में फैला। देखते देखते आलू Ireland, Britain, Portugal, Belgium, Netherland, Luxembourg, Germany, Poland और रूस तक पहुंच गया।
बताया जाता है कि सत्रहवीं और अठारहवीं शताब्दी में एक एकड़ जमीन पर आलू की खेती और एक गाय के दूध से छह से आठ लोगों के परिवार को पूरे साल भोजन मिल जाता था। किसी भी दूसरे फसल में ये संभव नहीं था। अब आलू के बारे में कुछ रोचक बातें। प्रसिद्ध अर्थशास्त्री Adam Smith ने लिखा था, आलू के खेतों में पैदा होने वाला खाना गेहूं के खेतों में पैदा होने वाले खाने से कहीं ज्यादा अच्छा है। सन 1700 से 1900 के बीच दुनिया की आबादी में हुई करीब एक चौथाई बढ़ोतरी और शहरीकरण आलू के कारण हुआ। मैकनील ने लिखा है कि तेजी से बढ़ती आबादी का पेट भरकर आलू ने सन 1750 से 1950 के बीच कुछ यूरोपीय देशों को बाकी दुनिया पर प्रभुत्व जमाने में मदद की। एक समय Ireland में आलू की फसल में रोग पैदा हो जाने और फसल खराब हो जाने के कारण लगभग 10 लाख लोग भूख के कारण मर गए थे। 10 लाख लोग अमेरिका पलायन कर गए थे और 20 लाख लोग दूसरी जगहों पे चले गए थे, क्योंकि लोग जीवन यापन के लिए आलू पर ही निर्भर थे। आलू पैदा करने वाले देशों में चीन, रूस, भारत और यूक्रेन का स्थान सबसे आगे है। गेहूं, चावल, मकई के बाद आलू सबसे ज्यादा मात्रा में पैदा की जाने वाली खाद्य फसल है। बारह हजार फीट की ऊंचाई पर बने मिल रेस्टोरेंट में आप पेरू के आलू की लगभग पांच हजार प्रजातियों को चख सकते हैं। ये थी आलू की कहानी। आगे भी हम ऐसी कहानियों के साथ आते रहेंगे, इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। धन्यवाद।